Hey guys, how you, hope कि आप अच्छे होंगे। और आज के वीडियो में मैं बताऊंगा कि पॉलिटेक्निक के बाद मैंने यह गलती की तो मेरा जो जॉब है वो नहीं लगा। ऐसा मैं नहीं कह रहा हूँ, ऐसे कई स्टूडेंट से मेरी बात होती रहती है तो उनको रियलाइज होता है कि सर मैंने ये गलती की, ये मिस्टेक की, शायद नहीं करता तो जो आज मेरे पास जॉब होती, चीज़ें भी मेरे लिए अच्छे काम करती। तो आज का वीडियो देखो, बहुत सारे लोगों को मैं करियर काउंसलिंग भी देता रहता हूँ, मैं एक एक्सपर्ट करियर काउंसलिंग हूँ, करता हूँ। और किसी को भी करियर काउंसलिंग करानी है, करियर से रिलेटेड कोई दिक्कत हो, कोई प्रॉब्लम हो, तो आप मेरे से बात कर सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। अगर हम बात करें कि अगर आपका जो करियर है वो किस तरह आगे जाएगा, करियर को किस तरह आगे लेकर के जाएं, किस तरह की चीज़ें होंगी और कौन सी ऐसे मिस्टेक है जिसको अगर अवॉइड आप करो, ना करो, तो शायद पॉलिटेक्निक के बाद आप बहुत जल्दी जॉब ले लोगे और आपको कोई रोक नहीं पाएगा। सच बता रहा हूँ, आपको कोई भी नहीं रोक पाएगा, दुनिया की कोई भी ताकत आपको रोक नहीं पाएगी। देखो, पॉलिटेक्निक जब हम करने जाते हैं ना, तो हम ये भूल जाते हैं कि हम इंजीनियर बनने आए हैं। हमें लगता है हम इंजीनियर बन गए। सबसे बड़ी पहली गलती जो लोग ये दिमाग में सोचते हैं ना, वही सबसे बड़ी मिस्टेक होती है कि वो लोग सोच लेते हैं कि हाँ हम इंजीनियर बन गए भैया, हमारा सब कुछ हो गया, हम इंजीनियर बन गए, हमारी लाइफ सेट है। तो वो जो मिस्टेक है ना, वो सबसे बड़ी मिस्टेक हम करते हैं। उसके अलावा अगर हम ये मिस्टेक ना करें, इन चीज़ों पे थोड़ा सा फोकस करें, इन सब चीज़ों पे समझे। देखो, पॉलिटेक्निक ऑर्गेनाइज वे से पढ़ो आप। आप अपने माइंडसेट में ये पहले बैठा लो कि आपको गवर्नमेंट जॉब में जाना है या प्राइवेट जॉब में। गवर्नमेंट जॉब में तो फर्स्ट ईयर से ही एकदम सारी बुक एकदम पढ़ डालो, जो गवर्नमेंट जॉब से रिलेटेड बुक हैं, जो फर्स्ट ईयर का। देखो, गवर्नमेंट जॉब से रिलेटेड क्या आपका जो सिलेबस है, सिलेबस के अलावा भी कुछ पूछी जाती है चीज़ें, उसको भी कवर अप करिए। एक घंटा पर डे टाइम दीजिए, क्योंकि गवर्नमेंट जॉब में कॉम्पिटिशन ज़्यादा है। अगर आपको लगता है एक परसेंट भी डाउट है कि आप गवर्नमेंट जॉब नहीं क्लियर कर पाओगे तो मत जाओ, गवर्नमेंट जॉब को छोड़ दो, आप प्राइवेट इंडस्ट्रीज पे फोकस करो। प्राइवेट इंडस्ट्री में जिस इंडस्ट्री में आपको ये लगे कि मैं इस इंडस्ट्री में अच्छा कर सकता हूँ, ये इंडस्ट्री पैसे वाली है, इस इंडस्ट्री में अगर मैं जाऊँगा तो मेरे लिए बहुत अपॉर्चुनिटी है, और उसके लिए स्किल क्या ज़रूरत है। जैसे एक एग्जाम्पल मैं दे देता हूँ कि मैकेनिकल इंजीनियरिंग है, आपको अगर मैकेनिकल इंजीनियरिंग करने के बाद आपको इलेक्ट्रिकल फील्ड में जाना है तो इलेक्ट्रिकल फील्ड में किस तरह जाएं, इलेक्ट्रिकल फील्ड में किस तरह करियर बनाएं, किस तरह की चीज़ें होंगी इलेक्ट्रिकल फील्ड में, इन सारी चीज़ों के बारे में जानिए। और किस तरह से इलेक्ट्रिक व्हीकल काम करती है, आईओटी किस तरह से काम करती है, ये सारी चीज़ों पर फोकस करना होगा स्टार्टिंग से। पहले का टाइम था कि लोग फाइनल ईयर में जा कर के इन सब चीज़ों पे वर्क करते थे, लेकिन ज़माना बदल चुका है, चीज़ें अपग्रेड हो गई हैं, चीज़ें बहुत तेज़ी से अपग्रेड हो गई हैं, तो आपको भी उसी तेज़ी से अपग्रेड करना पड़ेगा अपने आप को।
और अगर ये मिस्टेक अवॉइड कर रहे हो आप, जो गलतियां आप कर रहे हो कि पहला अपने करियर पे फोकस ना करना, दूसरा अपनी कम्युनिकेशन स्किल पे वर्क नहीं करना, तीसरा अपनी टेक्निकल स्किल पे वर्क नहीं करना, चौथा फाइनल ईयर में सोचना कि शायद मैं क्या करूँगा क्या ना करूँगा, पांचवा ये है कि लंबे समय तक गवर्नमेंट जॉब की तैयारी करना, चार साल पाँच साल तीन साल में अगर गवर्नमेंट जॉब का सिलेक्शन नहीं होता, पहले मैंने दो साल की क्राइटेरिया रखी थी, अब तीन साल कर दिया, एक साल और बढ़ा दिया, नहीं होता छोड़ दो भाई, प्राइवेट इंडस्ट्री में ही जाओ, प्राइवेट इंडस्ट्री में ही मूव ऑन करो, प्राइवेट इंडस्ट्री में ही कुछ करो, अच्छे से करो, करो लेकिन अच्छे से करो। जब आप यहाँ पे सही से करोगे, चीज़ें अच्छे से लेके जाओगे, फिर आपकी लाइफ वहाँ पे सेट हो जाएंगी, चीज़ें आपके लिए बहुत अच्छे से काम करेंगी और धीरे धीरे आपके करियर का ग्राफ उठता चला जाएगा। तो ये पॉइंट मैं इसीलिए बता रहा हूँ गाइस कि आप समझिए, चीज़ों को जानिए, फिर उसका यूटिलाइजेशन करिए। और अगर आप इस तरह की मिस्टेक अवॉइड करोगे तो ऑब्वियसली आप एक सफल इंजीनियर बन पाओगे। वरना गाइस देखो, डिप्लोमा लेवल पे भी कंपटीशन बढ़ रहा है और भी लोग आ रहे हैं मार्केट में, तो उसी लेवल पे आपको अपने आप को प्रिपेयर करना पड़ेगा, हर चीज़ पे अब वर्क करना पड़ेगा। पहले था डिग्री ओरिएंटेड था, अब स्किल ओरिएंटेड चीज़ें हो गई हैं। हर कंपनी प्राइवेट या गवर्नमेंट सब स्किल चाहिए। गवर्नमेंट में भी है स्किल नहीं है आपके अंदर तो निकाल देगी कंपनी। तो बस वही है, आ, वीडियो में इतना ही। अगर आप Telegram पे हो तो वहाँ पे भी जाके ज्वाइन करो। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.